जंगल में रात भर बारिश होती रही। कुकू और गुड़िया के घर के पास एक जामुन का पेड़ था। पेड़ भी बहुत खुश था। जी जनाब, पेड़ भी खुश होते हैं। पेड़ सांस लेते हैं, पेड़ बड़े होते हैं, तो पेड़ खुश भी हो सकते हैं। वाह, देखो गुड़िया बहन, कितने प्यारे जामुन लगे हुए हैं। हाँ भाई, ऐसा लग रहा है जैसे ये हमें बुला रहे हैं कि आकर हमें खा लो। मम्मा मम्मा, हम जामुन खाने जा रहे हैं, आपके लिए भी लाएंगे। ठीक है बच्चों, ध्यान से जाना। फिर कुकू और गुड़िया जामुन खाने चले जाते हैं। गुड़िया और कुकू काफी सारे जामुन तोड़ते हैं, खुद भी पेट भर के खाते हैं और अपने मम्मा पापा के लिए भी लेकर जाते हैं। मम्मा चिड़िया और पापा चिड़िया बहुत खुश होते हैं।
वाह जी वाह, आज तो हमारे बच्चे हमारे लिए जामुन लाए हैं।
कुकू कुछ जामुन रख लेता है। बेटा, ये किसके लिए हैं?
मम्मा, ये मेरे दोस्त किकी के लिए हैं, उसे जामुन बहुत पसंद है।
अच्छा, ये तो बहुत अच्छी बात है, जाओ और तुम किकी को जामुन दे आओ। कुकू किकी के घर जाता है और जाकर दरवाजे पर दस्तक देता है।
किकी, दरवाजा खोलो, देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाया हूँ।
किकी दरवाजा खोलता है।
आ जाओ मेरे दोस्त, तुम सही समय पर आए हो, ये देखो कितने मजे के अंगूर हैं।
फिर दोनों दोस्त मिलकर अंगूर और जामुन खाते हैं। शाम होते ही कुकू अपने घर चला जाता है। जब सुबह कुकू उठता है तो वो क्या देखता है कि वहाँ जामुन का पेड़ ही नहीं था। कुकू और गुड़िया रोने लगते हैं। उन्हें वो पेड़ बहुत पसंद था। अब वो जगह खाली पड़ी थी। वो पेड़ कुछ इंसान काट कर ले गए थे। बच्चों, आप रो मत, हम और पेड़ उगा लेंगे।
मम्मा, क्या ये इंसान नहीं जानते कि पेड़ हम सब के लिए कितने ज़रूरी हैं? आखिर क्यों ये पेड़ काट देते हैं?
कुकू बेटा, सब इंसान एक जैसे नहीं होते। ये तो बस कम अकल लोग होते हैं जो पेड़ काट देते हैं। बहुत से लोग शौक से पेड़ उगाते हैं और उनकी देखभाल भी करते हैं। अगले दिन उस जंगल में कुछ लोग आते हैं जो नए पेड़ लगा रहे थे। बच्चों, वो देखो, आज जंगल में कितने अच्छे इंसान आए हैं, वो नए पेड़ लगा रहे हैं।
हाँ मम्मा, ये बहुत अच्छे इंसान हैं।
ये हमारी तरह अच्छे हैं।
मम्मा, वो देखें, वो इंसान झाड़ियाँ काट रहे हैं।
बेटा, वो कांटेदार झाड़ियाँ काटना बहुत ज़रूरी है। जैसे आपके नाखून बड़े हो जाएं तो उसे काटते हैं ना, और बाल भी, ऐसे ही वो झाड़ियाँ काट रहे हैं। कुकू भैया, आपको इतनी ही बात समझ नहीं आई, मैं तो समझी आप अक्लमंद हो गए हो। गुड़िया की इस बात पर वो सब हंसने लग जाते हैं।
मम्मा, दूसरे पक्षी मुझे अपने साथ खेलने क्यों नहीं देते? मेरा भी दिल करता है मैं छोटे पक्षियों के साथ खेलूं।
कुकू मेरे बेटे, आपके पापा नहीं है ना, इसलिए जिन बच्चों के पापा नहीं होते वो गरीब होते हैं, इसलिए ही दूसरे बच्चे आपसे नहीं खेलते।
मम्मा, कल नदी पर मैं किकी के साथ खेल रहा था कि उसका पापा आ गया और उसने मेरे एक थप्पड़ लगाकर मुझे वहाँ से भगा दिया।
मैं हूँ ना अपने बेटे से खेलने के लिए, मैं खेलूंगी अपने बेटे से, मैं अपने बेटे की हर खुशी पूरी करूंगी। वो बच्चा था, वो कहाँ समझने वाला था। दूसरे दिन वो उड़ता हुआ आमों के बाग में पहुंच जाता है। वहाँ आम के पेड़ पर कीकी और जग्गू बैठे हुए थे। कुकू भी वहाँ जाकर बैठ जाता है।
तुम यहाँ क्यों आए हो? मेरा आम खाने को दिल कर रहा था, मैं भी आपके साथ यहाँ आम खाने आया हूँ। कितनी बार तुमसे कहा है कि जिस जगह हम बैठे हो तुम वहाँ ना आया करो, भाग जाओ यहाँ से।
कुकू रोता हुआ वहाँ से चला जाता है। फिर जग्गू कौवा और कीकी छुपन छुपाई खेलने लग जाते हैं। कीकी झाड़ियों में छुप जाता है और जग्गू कीकी को ढूंढने लगता है। काफी देर के बाद जब जग्गू को कीकी नहीं मिलता तो जग्गू आवाज देता है,
कीकी कहाँ हो? मैं हार गया।
कीकी जब झाड़ियों से बाहर निकलने लगता है तो वो कांटों में फंस जाता है।
जग्गू मेरे दोस्त, मैं यहाँ हूँ, मैं कांटों में फंस गया हूँ, मुझे बाहर निकालो।
जग्गू कीकी के पास आता है।
तुम इन कांटों में क्या करने गए थे? मैं यहाँ छुपा था कि कांटों में मेरे पंख फंस गए। अगर मैं यहाँ आया तो मैं भी फंस जाऊंगा, मैं तो जा रहा हूँ घर।
ये कहते हुए जग्गू वहाँ से भाग जाता है।
जग्गू, जग्गू मेरे दोस्त, मुझे ऐसे छोड़कर ना जाओ, प्लीज मुझे इन कांटों से बाहर निकालो, मैं यहाँ मर जाऊंगा।
मगर जग्गू कीकी की एक नहीं सुनता, वो वहाँ से चला जाता है। शाम हो जाती है। जब शाम तक कीकी घर नहीं आता तो कबूतर और लूसी कबूतरी अपने बेटे को लेकर बहुत परेशान हो जाते हैं।
वो कौवों के घर जाते हैं।
जग्गू, मेरा कीकी तुम्हारे साथ खेलने गया था, वो कहाँ है? वो अभी तक लौट कर क्यों नहीं आया? नहीं आंटी, मुझे तो नहीं पता कि कीकी कहाँ है, मैंने तो उसे सुबह से ही नहीं देखा।
जग्गू ऐसे झूठ बोलता है। मम्मा चिड़िया और कुकू दोनों पकड़न पकड़ाई खेल रहे थे। मैं थक गई कुकू, मैं थक गई, मैं हार गई और मेरा बेटा जीत गया।
मम्मा हार गई, मम्मा हार गई। मम्मा अब मैं हर रोज आपके साथ ही खेल लिया करूँगा, मैं अब किसी के साथ खेलने नहीं जाया करूँगा।
मैं हूँ ना पक्की दोस्त अपने बेटे की।
बचाओ बचाओ, कोई मुझे बचाओ।
मम्मा चिड़िया को दूर से किसी के रोने की आवाज़ सुनाई देती है। कुकू बेटा, ये कोई बच्चा रो रहा है और मदद की गुहार लगा रहा है, हमें देखना होगा। फिर कुकू और उसकी मम्मा वहाँ से उड़ते हैं। थोड़ी ही दूर कुकू को कीकी झाड़ियों में फंसा हुआ दिखाई देता है। कुकू की मम्मा दूसरी तरफ थी। कुकू जल्दी से वहाँ जाता है।
कुकू प्लीज मुझे यहाँ से निकाल लो, मैं यहाँ कांटों में फंस गया हूँ।
कुकू कुछ सोचे बिना कांटों में घुस जाता है और अपने पंखों से कांटे हटाकर कीकी को वहाँ से बाहर निकालता है। कुकू के पंख भी घायल हो गए थे। मम्मा चिड़िया भी वहाँ आ जाती है। कुकू बेटा, आपके पंख से खून बह रहा है।
मम्मा कोई बात नहीं, मुझे बहुत खुशी है कि मैंने कीकी को कांटों से बाहर निकाल लिया है। कुकू मुझे माफ कर दो, मैंने कभी आपसे दोस्ती नहीं की और जो मेरा दोस्त था मुझे ऐसे कांटों में फंसा हुआ छोड़कर चला गया। कीकी, किसी की मदद करने के लिए ज़रूरी नहीं है कि वो हमारा दोस्त ही हो।
फिर मम्मा चिड़िया और कुकू कीकी को उसके घर छोड़ आते हैं। उस दिन से कीकी और कुकू पक्के दोस्त बन जाते हैं और वो हमेशा एक साथ खेलते हैं। ऐसे कुकू को दोस्त मिल जाता है और वो हमेशा खुशी-खुशी रहते हैं। प्यारे दोस्तों, किसी से भी दोस्ती करने से पहले कभी ये मत देखें कि वो कितना अमीर है, बल्कि ये देखें कि वो आपके साथ कितना मुखलिस है।